आइए बेटा बात करते हैं एक्सरसाइज 4.2 की। 4.2 स्टार्ट करने से पहले एक वर्ड जानना है, वो है सॉल्यूशंस। सॉल्यूशंस क्या होते हैं? The values of x and y which satisfy the equation, यानी x और y की वो वैल्यूज, यानी x और y की जगह वो नंबर्स जिसको रखने से इक्वेशन सेटिस्फाई हो जाए। अब आप बोलोगे सेटिस्फाई किससे कहते हैं? तो बेटा सेटिस्फाई कहते हैं लेफ्ट साइड और राइट साइड के इक्वल होने को। सर मतलब मैं कहा एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। लेट्स से एक इक्वेशन है मेरे पास x plus y is equals to two. मैं आपसे एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछता हूँ, मेरे को वो नंबर्स बताओ जिसको यहाँ रखने से राइट साइड के इक्वल आ जाए। आ, आप बोलोगे सर क्या, लेट्स से आप कहोगे सर वन और वन, ठीक है, देखो x की जगह वन रखूं, y की जगह वन, यानी one plus one two match करेगा, तो ये एक सॉल्यूशन है। और बताओ, आपने कहा जीरो और टू, ये भी एक सॉल्यूशन है। और बताओ सर टू जीरो, मैं कहा बस थक गए, एक और बताओ। चलो मैं बता देता हूँ, थ्री और माइनस वन चेक कर लो, थ्री माइनस वन टू आ रहा है, मैच कर रहे हैं। तो ये सारे क्या सॉल्यूशंस हैं। जरा कमेंट सेक्शन में मेरे को एक सॉल्यूशन आप अपना और बताना। चलो अब क्वेश्चन पे आते हैं। एग्जाम्पल थ्री है, क्या कहता है? Find four different solutions of the equation this. कहता है क्या करो, फाइंड फोर डिफरेंट सॉल्यूशन, चार सॉल्यूशंस निकालने हैं, जिससे मैंने यहाँ पे चार निकाले थे, ठीक है। तो आओ निकालते हैं। क्या x plus two y is equals to six है इक्वेशन। अब मैं आपको एक एडवाइस करूंगा, आपने कैसे टेबल बना लो, आगे ये काम आएगा एक्सरसाइज फोर पॉइंट थ्री में। ऐसे एक टेबल बना लो, एक्स वाई चार है ना, एक दो तीन चार, ठीक है। तो कैसे निकालते हैं, बहुत सिंपल है। x की जगह कोई भी नंबर रखो जो आपको पसंद हो। जिससे मैं स्टार्ट कर रहा हूँ जीरो से, सबसे आसान रहता है, x को जीरो लो, फिर उससे y की वैल्यू निकालो, फिर y को जीरो लो। किस तरह, देखो x की जगह कोई भी नंबर रखो, लेट्स से हमने लिया put x is equals to zero, यहाँ डाल दो zero plus two y is equals to six, तो टू वाई हो गया सिक्स। अब टू हो रहा है मल्टीप्लाई, यहां पर आके डिवाइड, तो y की वैल्यू आ जाएगी थ्री। तो पहला सॉल्यूशन क्या हुआ, x जीरो तो y थ्री, ठीक है, ये हो गया पहला सॉल्यूशन जीरो कॉमा थ्री। इसी तरह और निकालो, तो सर अब क्या y को लेना है, मेरे को वो चॉइस हमारी है, हम x को ले या y को ले। जिस तरह मान लीजिए मैं ले लेता हूँ y को जीरो लेता हूँ, तो क्या हो जाएगा x plus two into zero is equal to six, x की वैल्यू सिक्स, यानी जब y जीरो लिया तो x आया सिक्स। किस तरह लिखेंगे, एक्स सिक्स यानी सिक्स कॉमा ज़ीरो ठीक है? एक और लो। अब किसको ले सर? मैं तो जो मन कर रहा है, ले लो। मान लो x को ले लिया वन तो x की जगह रखा one one plus two y is equals to six one इधर प्लस है तो इधर आके minus two y is equals to six minus one two y is equals to five two क्या हो रहा है? मल्टीप्लाई इधर आके डिवाइड यानी y is equals to five by two तो y आ गया फाइव बाई टू और x क्या था? वन तो क्या बना? One comma five by two इसी तरह एक और ले लो। पुट करा। किसको ले सर? X या y? चॉइस आपकी है। मैंने y को ले रहा हूँ। Put y is equals to one ठीक है? X plus two into one is equals to six x plus two is equals to six इसे इधर शिफ्ट करा। सिक्स माइनस टू फोर तो आंसर हुआ फोर कॉमा वन यानी जब x four है तो y one एक बात का बस ध्यान रखना कि मान लो अगर आपकी कोई वैल्यू आ चुकी है तो आप उसे दोबारा रिपीट नहीं कर सकते। Means I mean to say that कि मान लीजिए आप अभी y one ले रहे हैं, ठीक है? बट आप y three नहीं ले सकते। क्यों सर? मैं कहा क्योंकि y three आ चुका है। इसी तरह आप y zero नहीं ले सकते या x को सिक्स नहीं ले सकते। यानी जो वैल्यू आ चुकी है आप उसको नहीं लोगे। बात समझ आई? सर, x को थ्री ले सकते हैं? हो सकता है आपके दिमाग में आए। तो मैंने कहा हाँ क्या x3 आया है? अभी तक चेक करो। नहीं। पॉइंट क्लियर हुआ? अच्छा कई बच्चों के दिमाग में आएगा ऐसा कर क्यों रहे सर? बता देता हूँ। अगर आपने मान लो y को थ्री ले लिया, देखो तो आपका सेम आंसर आ जाएगा। X plus two into three is equals to six, x plus six is equals to six six इधर आके माइनस तो x की वैल्यू ज़ीरो यानी क्या बना? ज़ीरो कॉमा थ्री ऑलरेडी है तो सही। इसलिए वो रिपीटेशन हो जाएगी बेटा, हमारे किसी काम की नहीं है, इसलिए उसे अवॉइड करना है। तो इसे नोट करिए और ट्राई करिए example number four right now. आइए बेटा करते हैं एग्जाम्पल फोर क्या कहता है? Find two solutions for each of the following equation. अब चेक करिए अपने स्टेप्स। सबसे बेस्ट वे है ये बॉक्स बना दो। क्वेश्चन ने मांगा है टू सॉल्यूशंस, ठीक है? तो सबसे बेस्ट वे एक बार x को जीरो ले लो, four into zero plus three y is equals to twelve, three y is equals to twelve, y की वैल्यू ट्वेल्व बाय थ्री क्योंकि थ्री मल्टीप्लाई में था, कट गया तो y आ गया फोर, एक्स जीरो तो वाई फोर, ठीक है, जीरो कॉमा फोर। अब Y ले लो ज़ीरो तो क्या हो जाएगा? Four x plus three into zero is equals to twelve, four x plus zero यानी four x is equals to twelve, x क्या हो जाएगा? Twelve by four that is three, तो एक्स थ्री वाई ज़ीरो। अच्छा, बच्चों के दिमाग में आता है क्या सर ये करके दिखाना होगा मेरे को पूरा? मैंने कहा नहीं, आप डायरेक्ट लिख सकते हो। अगर आप मेंटली कैलकुलेट कर सको ये चीज़ तो डायरेक्ट लिख दो, ठीक है। 99% टीचर्स मान जाते हैं, 1% कुछ स्कूल के टीचर्स हो सकते हैं जो आपको बोले नहीं बेटा आपको पूरा करके दिखाना है, इन that case पूरा ही करना, ठीक है। चलिए एक पार्ट और, सेकंड पार्ट क्या है हमारा? Two x plus five y is equals to zero. अब ये वाला पार्ट है, आइए देखते हैं। Put x is equals to zero, two into zero plus five y is equals to zero, five y is equals to zero, five इधर आ जाएगा डिवाइड में ज़ीरो बाय फाइव ज़ीरो। अक्सर बच्चों की एक प्रैक्टिस होती है कि फाइव इधर आ जाएगा, इधर आके माइनस, नो, एक्स ज़ीरो तो वाई भी ज़ीरो, ज़ीरो कॉमा ज़ीरो, ठीक है। अच्छा, अब फिर बच्चा क्या करेगा? बच्चा करेगा sir put y is equals to zero, no, बिल्कुल मत करना, ऑलरेडी y आ चुका है, बोला तो था रिपीट हो जाएगी वैल्यू, चाहो तो करके देख लो, ठीक है। सर फिर क्या करें? कुछ भी ले लो वैल्यू जो मन कर रहा है। मान लो मैं x को वन ही ले रहा हूँ तो क्या हो जाएगा? Two into one plus five y is equals to zero, तो two plus five y is equals to zero, two इधर आ जाएगा तो five y is equals to minus two, और फाइव इधर आके divide minus two by five, तो क्या हुआ? एक्स वन लेने पर y आया माइनस टू बाई फाइव, ठीक है, one comma minus two by five. अब इसका थर्ड पार्ट है जो सबसे मेन खेल है और सबसे आसान है। आओ थर्ड पार्ट देखो बेटा, थर्ड पार्ट क्या है मेरा? थर्ड है three y plus four is equals to zero. इसके टू सॉल्यूशन निकालने हैं, ठीक है। ये सबसे आसान है, मैं आपको इसके एक ट्रिक सिखाता हूँ इंस्टेड इसके कि पूरा लंबा करें। बेटा एक बात बताओ, कितने वेरिएबल्स में ये? One variable, two variable, three variable कितने हैं? आप कहोगे वन वेरिएबल। बेटा जब वन वेरिएबल में है ना, ध्यान से सुन लो, ट्रिक बता रहा हूँ सीधा, क्या करो, y की वैल्यू निकाल लो, इसको यहां भेजो, three y is equals to minus four, y क्या हो जाएगा minus four divide by three, ठीक है। तो आपका y हर बार सेम रखना है और x को जो मर्जी रख दो, वन जीरो जो मन आ रहा है वो रखो, y हर बार सेम रखना, ये वन वेरिएबल के अंदर है। कई बच्चों के दिमाग में डाउट आ सकता है ऐसा क्यों है सर, ऐसा आप क्यों कर रहे हो?
इसका एक सिंपल रीजन है बेटा, ये वन वेरिएबल है, वन को टू वेरिएबल्स में कैसे कन्वर्ट करते हैं? अगर आपको लॉजिक जानना है तो ये देखना, नहीं जानना समझ आ चुका है, आगे क्वेश्चन नंबर टू ट्राई करना, ठीक है। जिनको लॉजिक जानना है कि ऐसा कर क्यों रहे हैं, तो मैं कह रहा था कि वन को टू वेरिएबल्स में कैसे लिखते हैं, zero x plus y, zero x plus three y plus four, right. X का कोफिशिएंट क्या होगा? जीरो, यानी एक्स को जो मर्जी रखो हर बार आंसर क्या होने वाला है? जीरो। इसलिए एक्स की वैल्यू हम फ्लक्चुएट यानी चेंज कर रहे हैं और वाई की वैल्यू हर बार स्टेबल रख रहे हैं। पॉइंट क्लियर हो गया? चलिए इसे नोट कर लीजिए, मैं इसके बाद आपको कराऊंगा क्वेश्चन नंबर टू का सेकंड पार्ट, ठीक है। एंड सेकंड पार्ट कराएंगे हम, क्वेश्चन नंबर वन डिस्कस करेंगे, देन क्वेश्चन थ्री फोर। तो मैंने आपको सीक्वेंस बता दिया, आप इस सीक्वेंस में अटेम्प्ट करना शुरू करें एंड इसे नोट कर लीजिए। आइए बेटा, अब क्वेश्चन नंबर वन कराने से पहले एक छोटा सा नोट समझा दूं। क्या linear equation in two variables has infinite many solution, infinite many solution, यानी लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल्स के क्या इनफाइनाइट सॉल्यूशंस हो सकते हैं। अगर आपको याद हो मैंने पहले एग्जांपल दिया था x प्लस वाई वाला, खुद बताओ ऐसे नंबर जिनको प्लस करके टू बन जाए कितने हो सकते हैं सर? इनफाइनाइट है, ठीक है। चलो तो क्वेश्चन नंबर वन भी यही है। क्वेश्चन वन में बेसिकली पूछा है कि इस इक्वेशन के क्या हैज क्या होंगे ऑप्शन ए बी सी में से correct answer, unique solution, two solution या इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन। तो ये क्या है? लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल्स है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हुआ? इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशंस, ठीक है। बहुत बेसिक पॉइंट था। अब बात करते हैं क्वेश्चन टू की, क्या है? राइट फोर सॉल्यूशंस, हमारे को चार सॉल्यूशन बताने हैं। तो आइए टेबल बना लेते हैं, X Y one two three four, ठीक है। तो वही तरीका, क्या पुट करा x को जीरो, तो pi into zero plus y is equals to nine, तो पाई इंटू जीरो जीरो और जीरो प्लस वाई वाई हो जाएगा, तो जीरो कॉमा नाइन। फिर पुट करो मान लो क्या y को जीरो रख देते हैं, तो क्या हो जाएगा मेरा pi x plus zero is equals to nine, तो पाई एक्स कितना हो गया नाइन, एक्स क्या हो जाएगा नाइन डिवाइड बाय पाई, तो एक्स हो गया नाइन बाय पाई, वाई हो गया जीरो। अब इसी तरह मान लो एक्स को वन ले लेते हैं, Pi into one plus y is equals to nine तो pi plus y is equals to nine pi इधर इस बार आके माइनस होगा। Y is equals to nine minus pi ठीक है? तो यहाँ पे मैं साथ साथ में सॉल्यूशन लिख देता हूँ इसके। ज़ीरो कॉमा नाइन फिर nine by pi comma zero इसका आया one comma nine minus pi. अच्छा आपके दिमाग में कंफ्यूजन आ सकती है किस तरह की कि सर ये यहाँ पर आके माइनस क्यों हुआ? तो बेटा हमने ये देखना है कि हम किस वेरिएबल की वैल्यू निकाल रहे हैं, हम y की निकाल रहे हैं और पाई y के साथ क्या हो रहा है, प्लस हो रहा है, इसलिए इधर आके माइनस। बट यहाँ देखो, यहाँ हम x की निकाल रहे थे और पाई यहाँ क्या हो रहा था, यहाँ मल्टीप्लाई था, इसलिए यहाँ पर आके डिवाइड। ठीक है, अब पुट करो y को one, pi x plus one is equal to nine, one इधर आके minus, nine minus one pi x eight, x की वैल्यू एट बाय पाई, तो क्या हुआ eight by pi comma one, simple. ठीक है, अब इससे पहले मैं क्वेश्चन फोर पे चलूँ, क्वेश्चन थ्री और फोर, मेरे को एक छोटा सा पॉइंट बताना है। एक्चुअली पॉइंट बताने नहीं, मैं आपसे एक पूछना चाहता हूँ बेसिकली, बहुत सिंपल सा पॉइंट है। अगर मान लो मैं आपको बोलूँ x plus y is equals to two, क्या क्या थ्री कॉमा टू इसका सॉल्यूशन होगा? क्या थ्री कॉमा टू इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा? खुद बताओ। आप बोलोगे नहीं सर। मैं क्यों? क्योंकि सर जब x को थ्री रखे और y को टू रखे तो फाइव बनता है, ठीक है, ना कि टू। तो क्या ये बात समझ आई? क्या थ्री कॉमा टू एक सॉल्यूशन हुआ इसका? नहीं हुआ। ये आपको क्वेश्चन थ्री के लिए हिंट है, ठीक है। तो इसे नोट करते हैं, फिर क्वेश्चन थ्री और फोर की ओर प्रोसीड करते हैं। क्वेश्चन फोर की बात करते हैं, क्या कहता है, find the value of k if two and one is a solution of this equation. Again notice करो, इक्वेशन मैंने रीड नहीं करी, सीधा इसे this equation बोल दिया, ठीक है। क्या कहते हैं, find the value of k, k की वैल्यू निकालो if x two and y one is a solution of this equation, कि अगर टू और वन इस इक्वेशन के सॉल्यूशन है। तो करना क्या है? बेटा आपको पता है जब ये सॉल्यूशन है, ये जब सॉल्यूशन है तो इसका मतलब मैं अगर इसको इक्वेशन में डालूं तो इक्वेशन मैच करेगी, सेटिस्फाई करेगी। भाई समझो x plus Y to है, मैंने आपसे पूछा क्या वन कॉमा वन इसका सॉल्यूशन है? आप बोलोगे हाँ। कैसे? अगर x की जगह वन और y की जगह वन डालूं तो इक्वेशन मैच करेगी। अब यहाँ इसने बात बोल दी find the value of k if, और बेटा इफ का मतलब मैथ में हमेशा गिवन होता है कि ये चीज बोल दी ये है, तो टू और वन सॉल्यूशन है, कुछ नहीं करना, x और y की जगह नंबर डाल दो, यानी two into two four plus three, तो k की वैल्यू कितनी आ गई? सेवन। ये आंसर हो गया। ठीक है, अब आगे चलते हैं, क्या कहता है आइए क्वेश्चन नंबर थ्री पे, check which of the following are solutions of the equation and which are not. इनमें से कौन कौन सा इस इक्वेशन का सॉल्यूशन है? तो अब ये चेक करना है कि क्या ये इसका सॉल्यूशन है। वही तरीका, क्या वैल्यूज डालो, अगर लेफ्ट और राइट मैच कर जाए तो यानी है, नहीं करे तो नहीं है। तो आओ डालते हैं। अच्छा, जब चेक करना होता है ना, जब कोई भी चीज़ को चेक करना है तो हम एक बारी में लेफ्ट हैंड साइड लेते हैं, दूसरी बारी में राइट, और देखते हैं कि दोनों इक्वल आए या नहीं आए। किस तरह? देखो एल एच एस एक्स और वाई की वैल्यूज रख दो, एक्स की जगह जीरो, वाई की जगह two, zero minus four minus four. क्या ये आर एच एस के इक्वल है? नहीं, क्योंकि आर एच एस में क्या है, फोर आना चाहिए, फोर आया नहीं, तो ये सॉल्यूशन नहीं है। ठीक है, नॉट अ सॉल्यूशन। इसी तरह सेकंड पार्ट क्या है मेरा, सेकंड पार्ट है मेरा टू कॉमा जीरो। आओ इसको डाल के देखते हैं, x की जगह टू, y की जगह जीरो, तो two minus zero that is two, आया नहीं है, ये भी नहीं है, नॉट अ सॉल्यूशन। ठीक है, ये भी नहीं है। अच्छा, फिर थर्ड पार्ट इसको चेक करते हैं, फोर कॉमा जीरो ये है, डालो x की जगह फोर, y की जगह जीरो, यस ये है, ये आर एच एस के इक्वल आ गया। ठीक है, यस ये है। अब फोर्थ पार्ट जिसमें एक्चुअल में बच्चों को प्रॉब्लम आती है या जिसको देख के बच्चे घबरा जाते हैं बेफालतू में, root two and four root two डालो, x की जगह रूट टू, वाई की जगह फोर रूट टू, तो क्या होगा? Root two two into four eight यानी एट रूट टू ठीक है? मैं याद दिला दूँ चैप्टर वन में हमने पढ़ा था कि अगर सिंगल रूट है तो इसका मतलब बाहर इसके वन है। तो क्या हो जाएगा? One minus eight that is minus seven root two. Match कर रहे हैं? नो। जिनको रूट का प्लस माइनस में दिक्कत आती है, उनके लिए एक बार छोटा सा मैं रिकैप दे दूँ कि रूट के अंदर क्या होता है, सिर्फ़ बाहर वाले नंबर ही प्लस माइनस होते हैं। For example root two plus three root two root two का मतलब वन ठीक है? तो two root two root two same one and three four four root two यानी सिर्फ़ बाहर वाले नंबर वन एंड थ्री यही प्लस होंगे। इसी तरह माइनस भी करते हैं। मान लीजिए मैंने बोला five root two minus three root two तो फाइव माइनस थ्री ठीक है? Five minus three two root two point clear हो रहा है? यही यहाँ पर पॉइंट यूज़ हुआ है। अच्छा मल्टीप्लाई कैसे होता है? मान लो मैंने बोला two into three root two तो लाइक टर्म्स यानी two into three that is six और root two as it is root two into four root two root वाला रूट से, बिना रूट वाला बिना रूट से। Root two into root two two four into two eight okay एक लास्ट पॉइंट और बताना प्रेफर करूँगा कि root two plus root three ये ऐड नहीं हो सकते एज इट इज़ रहेगा। मैंने बोला सेम रूट ही ऐड होते हैं, वो भी उनके सिर्फ़ बाहर वाले नंबर ठीक है? आओ फिफ्थ पार्ट लास्ट पार्ट इसका वन कॉमा वन क्या ये है? ये तो वैसे दिख रहा है, नहीं होगा। X की जगह वन डालो, y की जगह वन डालो। माइनस वन है फोर के इक्वल नहीं तो नॉट अ सॉल्यूशन ये थी आपकी एक्सरसाइज अच्छा जो क्वेश्चन मैं आपको स्किप करा रहा हूँ, इसका मतलब आपने वो अपने आप करने हैं होमवर्क में। इसे नोट करिए, ठीक है? आज के लिए इतना काफ़ी है, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में। Bye bye.